हलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मैं इस्टडी फीट आफ फीजिकल एजुकेशन चैनल जैसा कि एक वीडियो है एनोटोमियम फीजियोलोजी के रेस्पाइरेटरी सिस्टम यानि की स्वसंद तंत्र से रिलेटेट तीसरा वीडियो है इस प्रकार में स्वसंद तंत्र से सील के बारे में बता चुकी हूं तरत टन्तर के बारे में बता चुकी हूं यह है आपका स्वसंद तंत्र यह तिसरा पार्ट है इसके बाद डाइजेस्टी सिस्टम चलेगा दोस्तों जैसे कि यह BPSC 2013 TGT का एक्जम जल्द से जल्द होने वाला है आपके पास टाइम नहीं है उसी को देखती हुए मैं चेप्टर वाइज एक एक टॉपिक का रिवाइज करवा रही हूँ यम सी क्यों की माद यम से एक्स्प्लेंग करते हुए जैसा कि A, QPAC, TGT के लिए ही नहीं है अधरवाई सभी फिजिकल एजुकेशन कमपटेशन एक्जाम चाहे क्योई भी इस्टेट का हो कोई भी एक्जाम हो सभी के लिए है सभी लोग तयारी किजिए, सभी लोग डेली बेसे से प्रैक्टिस कीजिए तो दोस्तों चलते हैं आज की कोउस्टन के तरब कोउस्टन है कि फाइन ट्यूंड में एक्सरसाइज के दौरान वायू संचान नियंतर निर्भर करता है तो fine-tuned के exercise के दुरान वाई संचार नियंत्र निर्भग करता है किस पर निर्भग करता है दोस्तो fine-tuned ventilation control during exercise depends on यह निर्भग करता है higher brain center and passive neural feedback higher brain center and passive neural feedback पर निभग करता है A और C यहां पर दोनों right है and the next question है कि निमने में से कौन सा एक प्रकार का cellular स्वसंग है जो oxygen की उपस्थिती में होती है तो दोस्तों सही जवाब इसका आप दे दिये होंगे which of the following is a type of cellular respiration that occurs in the presence of oxygen presence of oxygen यानि oxygen की presence में oxygen की उपस्थिती में जो cellular स्वसंग होता है उसे हम क्या कहते हैं तो उसे हम कहते हैं दोस्तों वाइवी एसोसन जिसे एरोबिक स्वसल रिस्पाइरेशन और क्रेप्स चक्र और साट्रिक एसी चक्र इतने नामों से जाना जाता है ये माइट्रो कांडिया में संपन होता है इसी के दवरा उर्जा बनती है एक टीपि कर निर्मार होता है और ये सहन सिल्टा यानि यानगे इंडियरेंस वाले क्रियाओं में ज़्याओं में ज़्यादा होता है एन नेक्स्ट कोच्चन है आक्सिजन के बिना सेलिलर उज्जा के उत्पादन की प्रकेरिया किस रूप में जाना जाता है दो प्रोसेस अब प्रोड्विजिंग सेलिलर एनर्जी बिना उर्षीजन is known as बिना oven oxygen के कौन सी cellulose question होती है उर्जा का उतपादन होता है तो बिना oxygen के उर्जा का उतपादन वो होता है OYV agent यानि कि unarray vacisation के द्वारा यानि कि यहाँ कोशिका द्रब में संपन होता है जिसको glycolysis प्रक्रिया कहते है जिसमें 2-pirevic आमल का निरमा होता है वही 2 ATP का जो निर्मार होता है वही 2 pyrevic अमर जाता है माइट्रो कानडिया में और माइट्रो कानडिया में जा करके 36 ATP का निर्मार करता है और इस प्रकार cellular sosion के द्वारा कुल 38 ATP का निर्मार होता है यानि कि 2 ATP का निर्मार होता है glycolasis यानि कि OIV sosion on aerobic respiration में और 36 ATP का निर्मार होता है YV sosion यानि के द्वारा यानि कि aerobic respiration में को और 36 ATP ठीक है वही ATP जो है बाइट्रो कानडिया जो उर्जा बनाता है ATP जहां जहां हमारे सरी को उर्जा किया सकता होती है वहाँ वहाँ जाता है और नेक्ट कोस्टन है निमने लिखित गैसों में से कौन सी हवा में सबसे अधिक प्रतिसात में उपलब्द है Which of the following gases is available in highest percentage in air तो यहाँ पे सही जबाब है आप सब answer देर यह होंगे nitrogen कितना percentage है 78% oxygen 21% and आपका carbon dioxide 0.03% जबकि यही amount में जो आइमंडर ले उपसी थे वसी amount में हम सांस लेते हैं इन सब ही को आप सांस छोड़ती समय जिसे की लेती समय oxygen गया 21% और छोड़ती समय 16% बहार निकलता है nitrogen ज़े 78% जाता है 78% का पूरा का पूरा निकल जाता है कोई यूज नहीं होता carbon dioxide 0.03% जाता है लेकिन बाहर निगलता है 4.04% and the next question है कि cardio pulmonary recitation जिसे CPR कहते हैं कौन सी रोगी के लिए कृतिम वायू संचालन और रक्त संचार इस्थापित करने के लिए प्रियोग किया जाता है तो कार्डियो pulmonary recitation CPR यूज टू इस्टेबलिस artificial ventilation and blood circulation for which patient तो यहाँ पे कब दिया जाता है CPR जब कोई व्यक्ति स्वास नहीं ले पा रहा होता है उस condition में उसे CPR दिया जाता है थप थपाया जाता है एक मिनट में कम से कम सो बार इतना इस पीर से थप थपाया जाता है कि फिर वो अपने पहले वाले इस सिती बे stable हो शके and next question है स्वसंतंत्र एक किस्म की tube होती है जो बिलनाकार और इसे स्वास नली भी कहते है तो respiratory system is a type of tube which is cylindrical and is also called respiratory tract तो इसे कहते हैं ट्रैक्या स्वास नली क्या कहते है ट्रैक्या इसी के बाद हम से जो गैसे होती है हमारे थेफ़ों तक जाती है फिर एल्विलाइज में एकठा होती है वहां से बलड और फेफ़ों के बीच गैस्यों का अदान प्रतान होता है फिर वो RBC का हिमोग्लोबिल लेकर के oxygen को चला जाता है समस्त कोसिका हो तक जहां कोसिका में पहुँचने के बाद सबसे पहले और YV स्वसन यालेकिकोसी का द्रब में स्वसन होता है उसके बाद जाता है माइट्रोकांडिया में YV स्वसन होता है इस प्रकार स्वसन पुरी समपूर होती है And next question है oxygen कर्ज का अविसकार किस ने किया? तो आक्सिजन कर्ज का अविस्कार किस ने किया Who invented oxygen loan तो आक्सिजन कर्ज का अविस्कार किया है AV Hill ने जैसे कि दोस्तो जब हम समाने बिस्राम की अवस्था में है तो एक मिनित में जितना हम स्वसन आक्सिजन ग्रहर कर रहे हैं फिर हम कोई activity करेंगे exercise करेंगे उसके बाद recovery period में जितना हम एक मिनट में oxygen कर रहे हैं उन दोनों के अंतर को ही कहते हैं oxygen कर्ज यानिकि समाने बिस्रा माउस्था में एक ही समय अवधी में ब्याय की गई oxygen तथा भरपाई के दौरान यानिक recovery के दौरान कियेगे oxygen के खर्ज की मा आप समझ गए होंगे ब्रिटिस फिजियोलोजिस्ट आर्थी वाल्ड बेवियल हिल ने 1922 में पहली बाद oxygen कर्ज का आविस्ट कर्ज का बरतमान में oxygen कर्ज को oxygen पोश्ट exercise oxygen consumption के रूप में जाना जाता है APOC के रूप में जाना जाता है and the next question है कि सरीर में oxygen परियोहन के रास्तों को पहले की बाद का सही कर्म बताईए till the correct order the path which of oxygen transport in the body यानि कि कि सेक्वेंस में जो है वो oxygen यानि कि जो वायू होता है हम सौंस लेते है तो वो हमारे body तक cells तक जाता है तो सबसे पहले हमारा फेपड़े में जाता है तो सबसे पहले जाता है तो सबसे पहले जाता है ट्रैकिया में स्वास नली में नाक के बाद जो हम लेते हैं स्वास तो सबसे पहले कहा जाता है स्वांस नली में त्रेगिया में उसके बाद फ्रेप्रे में जाकरके इल्वलाई में जाता है फिर इल्वलाई में जाने के बाद ब्लड निलेता है उसके आक्सिजन को यानि आर्बीसी का हीमोग्लोबी तो ब्लड में चला गया उसके बाद बहाद नबर D यहां पर राइट एंसर होगा तो दोस्तों यहां पे एक question है प्रारधार छमता क्या है वाट इज वाइटल कैपेसिटी तो वाइटल कैपेसिटी क्या होता है अधिक्तम अंतह स्वसन के बाद हवा की सबसे बड़ी मात्रा जो स्वास द्वारा छोड़ी जा सकती है तो यहां पे आपसा नंबर सी आपका राइट होगा अधिक्तम अंतह स्वसन के बाद हवा की सबसे माड़ी बात्रा जो छोड़ी जा सकती है यानि maximum inspiration the largest amount of air that can be exhaled after inspiration यानि कि एक फेप्रा की वह छमता होती है जो एक बार पूर रूप से अंतह स्वसन यानि कि inspiration करके पूरे बल के साथ जो हवा वाह स्वसन द्वारा बाहर निकाले जाती है उसी इनकी मात्रा को vital capacity करते है vital capacity यानि कि प्रार धार चमताओ को ग्याद करने का सुत्र होता है tidal volume plus complementary air plus supplementary air यानि कि कुल मिला करके vital capacity कितना होता है tidal volume 500 ml, complementary air 3000 ml and supplementary air 1100 ml कुल मिला करके 4600 ml होता है vital capacity and एक होता है total lung capacity total lung capacity ग्याद करने का सुत्र होता है vital capacity plus residual volume vital capacity आपका हो गया 4600 ml and residual air जो होता है जो हमारे पूरे बल के साथ expiration यानि वाह स्वसन के पस्चाल फेफर में जो हवा बची रहती है उसी को और सिस्ट वायू या residual air कहते है तो total lung capacity ग्याद करने का सुत्र है vital capacity plus residual air vital capacity आपका 4600 ml हो गया residual air 1200 ml हो गया total lung capacity फेफरे की चमता होती है and the next question है किसके मापन के लिए weight spirometer का प्रियोग किया जाता है weight spirometer is used to measure what तो किसके मापन के लिए किया जाता है जैविक चमता यानि की vital capacity को ग्याद करने के लिए जो हमारे फेफरो की स्वसन की चमता होती है तो इसको ग्याद करने के लिए किया जाता है जो 4600 ml होती है vital capacity and next है BO2 max में सुधार लाया जा सकता है BO2 max can be improved किसके द्वारा improved किया जा सकता है तो exercise द्वारा through exercise ठीक है through exercise यानि कि ब्यायाम द्वारा उसको इंप्रोब किया जा सकता है BO2 max मतलब अधिक्तम oxygen ग्रहळ करने की चमता यानि AIROVYS से ताथरा ऐसे ब्यायाम से हैं और कार्बोहाइड के प्रतिसत को निधायत करने के लिए प्रयोग किया जाता है याद रखेगा इस कोशन में ही एक कोशन और छुपा हुआ है एंसर छुपा हुआ है कोशन बन सकता है कि RER का प्रयोग किसमे होता है तो RER का प्रयोग होता है चै अपचै यानि कि मेटाबोलि में के लिए इस्तमाल वसा और कर्भोहाइडेट की प्रतीसत को निधायत करने के लिए प्रयोग किया जाता है यहां RER का पूल रूप किया है RER यूज़ टू डिटर्माइन दौ परसेंटेज आफ फैट एन कर्भोहाइडेट यूज़ फार मेटाबोलेज में RER का फूल फॉर्म होता है क्या होता है तू RER होता क्या है कि कर्भोड डियाउकसाइड की बीनिमे की दर अपान आक्सिजन की ग्रहण की दर होता है RER एन नेक्स्ट कोश्चन है किसका उपुदबाद है किसका उपुदबाद है किसका भाई प्रोड़क्ập है लैक्टिक एसिद तो यह है और वाइवी उपापचे यानि एनारोबिक मेटाबोलिज में याद रखेगा जो लैटिक अमल बनता है ठकावट होता है वो और वाइवी स्वसन और एराबोलिक एन एरोबिक मेटाबोलिज में जो होता है गलाइकोलाइसिस तरक्रिया उसमें metabolism में लेक्टिक अमल बनता है ठीक है एंड नेक्स्ट कोशन है कि बहुत कठीन ब्यायाम के दौरान थकावट होने का प्रमुखकारण है तो हर्ड एक्सरसाइज थकावट यानि फौर्टिक का क्या करा होता है आप सब जानते हैं लेक्टिक अमल का बनना थीक है यानि फौर्मेशन ऑफ लेक्टिक एसीड यानि कठीन ब्यायाम के दौरान थकावट होने का प्रमुखकारण होता है फौर्मेशन आप लेक्टिक एसीड यानि लेक्टिक अमल का बनना या दुगधार्म का बनना क्योंकि सरी में कारे संपादन है तो सकती ग्लाइकोजन नामक बदार सिप्रात होती है कारे या ब्यायाम की नियरंतरता से ग्लाइकोजन का परिवर्तन लेक्टिक अमल के रूप में होने लगता है जिससे मानस्पेसिया सिकोरने लगती है मानस्पेसियों के सिकोरने से आक्सीजन की आपूरती प्रहावित होती है और खिलाडी को ठकान का उनभव होता है एंड नेक्ट कोशन है कि आक्सीजन रिल्ड को कैसे परिभासित किया गया है तो दोस्तों आक्सीजन रिल्ड क्या होता है कि वह अतरिक्त आक्सीजन जिसे जोरदार ब्यायाम के बाद सभी प्रडालियों को अपनी सामान्य अवस्था में पुरर जिवित पुरर इस्थापित करने के लिए सरी में लेना चाहिए यानि कि the additional oxygen that must be taken into the body restore all systems to their normal stage after vigorous exercise जैसे की आप समझ गए होंगी कि जब आप नारमल इस्थी में स्वास लेते हैं oxygen गरहड करते हैं फिर exercise करते हैं या कोई तो उस चया करते हैं भरकाई करते हैं तो इस अत्रीक्त आकसिजन की पुले इस ऊत्रीक्ट रिभगा करते हैंangi जो मातरा भरकाई करते हैं वही जो मातर उसक्थ करते हैं रिभSh真的 कर रहे थे उसके के बाद exercise करेंगे उसके बाद recovery के दवरां जितना oxygen ग्रहड करेंगे उन दूनों के अंतर को हम कहेंगे oxygen जरी ठीक है and next question है कि अधिक उचाई पर जहां वाई मंडलिये दबाव आधा है यानि कि at higher altitude where atmospheric pressure is off तो वहां पर क्या होगा वहां पर दोस्तों फेफरे समंधी ventilation बढ़ जाता है pulmonary ventilation increase हो जाता है यानि कि oxygen ग्रहड करने की जो छमता होती है वो बढ़ जाती है क्योंकि अधिक उचाई पर क्या होता है oxygen कम पाया जाता है क्या होता है oxygen कम पाया जाता है and next question है निम्नलिकित में से किस तरह के कारेके में प्रती घंटे सबसे जादी मातरा में कैलोरी की खपत होगी which are the following type of work consumed the highest amount of calories per hour तो जो कैलोरी है per hour सबसे जादा मातरा में खपत किसे में होगी इन चार आप्सनों में तो दोस्तो रनिंग में सबसे जादा कैलोरी बर्न होगी किस में रनिंग में ठीक है and the next question है कि उत्तक आक्सिडेशन के दोरान रक्त में प्रवाहित होने वाली करबन डे आक्साइड होती है तो उतक आकसिडेशन के दोरान रख्त में प्रवाहित होने वाली कर्बन डाइकसाइड होती है What is the कर्बन डाइकसाइड that flow into the blood during tissue oxidation तो उतक के आकसिडेशन के दोरान रख्त में जो प्रवाहित होने वाली कर्बन डाइकसाइड होती है ओ क्या होती है वो होती है कार्बोक्सी हीमोग्लोबीन क्या होती है कार्बोक्सी हीमोग्लोबीन क्याने कि कार्बोक्सी हीमोग्लोबीन जो है वो उतक आक्सिरेशन के दोरां द्रक्त में प्रवाहित होने वाली कार्बन डैक्साइड होती है कार्बन मोनो आक्साइड के साथ संपर्क में लाल रक्त को सिकाव में बने कार्बन मोनो आक्साइड ही हिमोगलोबीन के एक साथ इस्थित जदिल योगिक बनाते हैं यानि कि कार्वन की छोटी सी सांदर्ता का एक्स्पोजर सरीर में आक्सिजन देने के लिए हीमोगलोबीन की छमता में बाधा डालता है क्योंकि कार्वोक्सी हीमोगलोबीन HbO2 जो है से अधिक आसानी से योगिक बना देता है तो दोस्तों एथा आपके आज की सेजन मे आथारे कोस्टन रिश्पाइलेटरी सीस्टम यानि की सोशल तंतर से ए थीन वीडियो आपके रिश्पााइलेटरी सीस्टम से था आयोके इससे बाहर कोस्टन नहीं आ सकता है अब एब नेक्स्ट वीडियो होगा आपका पाचल नंतर पोसर यानि कि डाइजेस्टी सिस्टम निट्रेजन एन मेटा बोलेज में से रिलेटेड होगा एंड दोस्तो इस तरह आप डेली बेसेस पे पैक्टिस करते रहे और वीडियो को जादे से जादे सेयर भी कीजिए और जो भी डाउट होगा कमेंट में बताइए और फॉस्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चनल को सब्सक्राइब कर लेजी बेल आइकों को प्रेस कर लेजी जिसे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुशता रहेगा तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जैंग